कोई एक महिला को कार्यक्रम में लेकर आया था और मेरे पास आने से लगभग छह या सात या लगभग आठ महीने पहले उनकी आवाज़ जा चुकी थी। मंत्रों को विशेष सावधानी से जपना ज़रूरी है। गायत्री एक शक्तिशाली प्रक्रिया है। उसकी प्रकृति बहुत अलग है। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो पूरी तरह व्यक्ति की भीतरी या आध्यात्मिक उन्नति या उस आयाम की ओर केंद्रित हो। इसमें विभिन्न चीज़ें शामिल हैं। इसलिए आमतौर पर यह हर गृहस्थ को सिखाया जाता था ताकि केंद्रित लोगों को सेहत, खुशहाली और जीवन के दूसरे पहलुओं में थोड़ी मदद मिल सके। तो गायत्री मंत्र तो गायत्री मंत्र गंभीर आध्यात्मिक साधक के लिए ज़रूरी नहीं है। ये गृहस्थ के लिए ठीक है, जिसके लिए आध्यात्मिक प्रक्रिया उसके जीवन का एक पहलू है। ये एक संभावना है, अगर इसकी सही दीक्षा दी जाए। हम आमतौर पर ये चीज़ें नहीं करते, क्योंकि देवी को छोड़कर यहाँ आध्यात्मिक प्रक्रिया में रस्में बिल्कुल नहीं हैं। किसी प्रक्रिया को भीतरी बनाना थोड़ा अधिक जटिल और सूक्ष्म है, पर बाहरी प्रक्रियाओं से कहीं ज़्यादा भरोसेमंद है। जब हम भीतरी आयाम रचने के लिए बाहरी प्रक्रिया का इस्तेमाल करते हैं तो ये प्रक्रिया काल और स्थान की एक सीमा में बंध जाती है। हम कुछ चीज़ें कर सकते हैं और कुछ चीज़ें नहीं कर सकते। आप 24 घंटे आध्यात्मिक रूप से ऑन नहीं रह सकते अगर आप किसी बाहरी प्रक्रिया में शामिल हों तो। इससे अच्छा पोषण मिलता है, पर उससे ज़्यादा कुछ नहीं। ये एक अच्छी मदद है। मदद की बात करें तो मदद करने के कई दूसरे तरीके हैं। सबसे बढ़कर जिन्हें यहाँ दीक्षा मिली है, उनकी मदद हम एक बिल्कुल अलग तरीके से करते हैं। उन्हें बस मदद मांगनी होती है। जहाँ कहीं भी हों, वहाँ मदद मिल जाती है। शिक्षकों और स्वयं सेवकों वगैरह के द्वारा मदद नहीं, ऊर्जा के रूप में मदद उपलब्ध होती है, वो जहाँ कहीं भी हों। इसलिए सभी को हर जगह ये मदद उपलब्ध कराने की हमारी क्षमता के कारण हमने मदद की रस्में स्थापित नहीं की। ये मंत्र उन सबसे लोकप्रिय चीज़ों में से एक है जिन्हें लंबे समय से देश में किया जा रहा है। लंबे समय से मतलब है खास तौर पर पिछले चार हजार सालों में। मुझे लगता है आदि शंकर के बाद से उन्होंने इसे बहुत ज़्यादा प्रचलित किया, क्योंकि जब वो आए तो आम आबादी का एक तरह से पतन हो चुका था। इसलिए वो कुछ ऐसा सिखाना चाहते थे जो सभी के लिए हो, जैसे आज हम ईशा क्रिया सिखा रहे हैं सभी के लिए। गायत्री मंत्र एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कई चीज़ें शामिल हैं और इसकी प्रकृति ऐसी है कि मैं ये नहीं कह रहा कि आज ये महत्वपूर्ण नहीं है, यह हमेशा महत्वपूर्ण रहेगा, पर सामाजिक और इसकी बनावट की दृष्टि से ये आधुनिक जीवन में उतना फिट नहीं, क्योंकि इसे सच्चाई बनाने के लिए कई चीज़ें ज़रूरी हैं आज के संसार में, क्योंकि आज इस धरती की एक बहुत बड़ी आबादी एक जगह पर नहीं रहती। मैं चाहता हूँ कि आप पीछे मुड़कर हमारे अतीत को देखें। 500 साल पहले ज़्यादातर लोग अपने पूरे जीवन में उसी जगह उठते थे और उसी जगह सोते थे।
In the same place.
में जीवन भर एक दिन भी बाहर नहीं जाते थे। जीवन ऐसा हुआ करता था। आज मुझे लगता है बहुत ही कम लोग ऐसे हैं, मेरे जैसे लोग। अगर मैं दो रातों तक एक ही बिस्तर पर सोता हूं तो मुझे लगता है कि यह सौभाग्य है। वो दिन जा चुके हैं। इसीलिए चीज़ों को करने की कुछ रस्में और कुछ तरीकों का महत्व, मैं ये नहीं कह रहा कि मूल साधना का महत्व खत्म हो गया है, नहीं, लेकिन सामाजिक चीज़ें बदल गई हैं, परिस्थितियों में बदलाव आया है, इसलिए वो प्रक्रियाएँ आसानी से नहीं की जा सकती। प्रक्रिया को भीतरी बनाना सबसे अच्छा है। भीतरी प्रक्रिया कहीं भी की जा सकती है। जिसे आप गायत्री कहते हैं, जिसे आप दूसरे कई नाम देते हैं, योग में हम इसे तंत्र योग कहते हैं। आज तंत्र बहुत अजीब तरीकों से प्रकट हो रहा है, खास तौर से पश्चिमी देशों में।
Western nations,
और लोग सोचते हैं अगर कोई तंत्र शब्द कहे तो वो बेलगाम मेलजोल के बारे में सोचने लगते हैं। नहीं, तंत्र का सीधा मतलब है तकनीक। कई तरह के तंत्र होते हैं। अगर आप ऐसी तकनीक का उपयोग करते हैं जिसमें बाहरी पदार्थ शामिल है तो उसे तंत्र कहते हैं। अगर आप ऐसी तकनीक का उपयोग करते हैं जिसमें कोई बाहरी पदार्थ शामिल नहीं है, अगर वो पूरी तरह भीतरी है, तो हम उसे योग कहते हैं। अगर आप तांत्रिक प्रक्रियाएं रचना चाहते हैं, अभी देवी मंदिर में एक आरती हो रही है, ये एक तरह का तंत्र है। वहां पूजा होती है, ये तंत्र है। अभिषेक होता है, ये तंत्र है।